अभय बाहर हॉल में सोफा पर बैठे हुए अपने बालों को टॉवल से साफ कर रहा होता है। बालों पर हाथ फेरते फेरते उसका ध्यान कमरे से बाहर निकल रही त्रिशा पर पड़ती है। त्रिशा वाइट कलर की शर्ट और रफ जीन्स में होती है, वो टॉवल से अपने बालों को संवारते हुए बाहर आ रही थी। अभय की निगाहें उसी के ऊपर आकार अड़ जाती है। अभय के बॉडी पर शर्ट नहीं होता है। त्रिशा की नज़रें जैसे ही अभय पर पड़ती है, वो झट से दूसरी तरफ मुंह करते हुए कहती है, सॉरी मैंने देखा नहीं। तभी अभय पास में सोफा पर पड़े एक टी शर्ट उठाकर झट से पहनते हुए कहता है, अब पीछे मुड़ सकती हो। त्रिशा पीछे मुड़ती है। अभय उसे इस ड्रेस में देखकर कहता है, सच में काफ़ी ज़्यादा हॉट, म, मेरा मतलब खूबसूरत लगती हो। त्रिशा अपनी मुंह पर हाथ रखकर अपनी हंसी को अंदर ही रखते हुए कहती है, I know, वैसे तुम्हारी ये ड्रेस मेरे में एकदम फिट हो रही है। हाँ वो तो है। इतना कहने के बाद अभय त्रिशा से कहता है, वैसे तुम यहाँ बैठो मैं कॉफ़ी लेकर आता हूँ। इतना कहकर वो वहाँ से चला जाता है। सोफा पर बैठकर पास में पड़े एक नॉवेल की बुक उठकर उसे पढ़ने लगती है। थोड़ी देर के बाद अभय कॉफ़ी लेकर आता है और वही पास में रखते हुए कहता है, ये लो कॉफ़ी, एक्चुअली रात भी काफ़ी हो चुकी है और ऐसे में सब सो रहे होंगे तो उनको परेशान करना सही नहीं होगा, इसीलिए खुद से बनाया है। वैसे भी कॉफ़ी एक कॉफ़ी के लिए क्या किसी को परेशान करना। अभय की बात सुनकर त्रिशा उसकी तारीफ करते हुए कहती है, सही कहा, वैसे बड़े लोग तो अपना हर एक काम किसी नौकर से ही करवाना ज़्यादा पसंद करते हैं, पर शायद इन सब मामलों में तुम उनसे अलग हो। त्रिशा जैसे ही ये कहती है, अभय उसे एकदम से देखने लगता है और अपने हाथ से कॉफ़ी नीचे रखते हुए कहता है, अब ये तो पता नहीं मैं सबसे अलग हूँ या नहीं, पर हाँ अगर एक बार किसी को दिल में बसा लेता हूँ ना तो उसके लिए बुरा भी बनने में कोई कसर नहीं छोड़ता। अभय की बात त्रिशा की धड़कने बढ़ा देती है। यार अभय, इतने हैवी टोन में ऐसी बातें तो मत किया करो, डर लगता है। त्रिशा की बातों पर अभय हंसने लगता है। उसे हंसते देख त्रिशा बोलती है, अब बस भी करो और पता नहीं ये बारिश कब तक ऐसे ही बरसते रहेगी, मुझे घर भी जाना है। तभी अभय कहता है, वैसे अगर तुम चाहो तो यहाँ आज रात भर रुक सकती हो। त्रिशा को अभय के घर पर रुकना सही नहीं लगता है, तो वो बहाना करते हुए कहती है, नहीं अगर बारिश छूट जाती है तो मैं चली जाऊंगी। अभय भी कुछ नहीं कहता है, वो वहाँ से उठकर अपने कमरे में चला जाता है। त्रिशा बाहर सोफा पर बैठी हुई कुछ सोच रही होती है।
और थोड़ी देर बाद वहां से उठकर बालकनी के तरफ जाती है तो देखती है अभी भी बारिश हो ही रही है। ओफो, पता नहीं ये बारिश कब रुकेगी। उसके बाद वो वापस साफ के पास आकर वही सोफा पर लेट जाती है। थोड़ी देर बाद अभय वहां जब आता है तो देखता है त्रिशा सोफा पर सोई हुई है। वो उसके पास आकर उसे उठने ही वाला होता है कि तभी वो अपने हाथों को रोकते हुए मन में ही सोचता है, नहीं अभी सोने देता हूँ, जगाना सही नहीं होगा। इतना कहने के बाद अभय अपने हाथ को पीछे कर लेता है और वहीं पास में दूसरे सोफा पर बैठकर त्रिशा को देखने लगता है। उसी बीच त्रिशा का गला खसखसाता है और वो करवट फेरती है तो देखती है अभय उसके सामने बैठकर उसे ही देख रहा है। जैसे ही त्रिशा को खुद की तरफ देखते हुए देखता है तो झट से पास में टेबल पर पड़े मैगजीन उठाकर उसे पढ़ने लगता है। तभी त्रिशा उससे कहती है, बारिश रुकी क्या? आ, आ नहीं, अभी भी हो ही रही है। वैसे एक काम करो, तुम्हें नींद आ रही है तो तुम जाकर बेड पर सो जाओ। अभय के कहने पर त्रिशा उससे कहती है, पर तुम? अभय स्माइल करते हुए कहता है, अरे मैं क्या कहीं भी सो जाऊंगा, वैसे भी इतना बड़ा रूम है, तुम जाओ। अभय के कहने पर त्रिशा वहां से उठकर कमरे के तरफ चली जाती है। त्रिशा के जाने के बाद अभय वही सोफा पर लेट जाता है और त्रिशा के बारे में सोचने लगता है कि कैसे फर्स्ट टाइम वो दोनों मिले, उसकी हर एक बातें अभय सोचने लगता है। कैसे वो दोनों एक दूसरे को जानते भी नहीं थे और आज दोनों एक दूसरे के इतना करीब है। ये सोचते हुए अभय के चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है और वो अपने फेस पर अपने आर्म को रख कर सो जाता है। कुछ देर बाद अभय सोफा पर से उठाकर बैठ जाता है और कमरे की ओर देखता है और उसके तरफ जाने लगता है। जैसे ही दरवाजा के पास जाता है और दरवाजा खोलने ही वाला होता है कि तभी उसका मन कहता है, नहीं यार, अगर वो जगी होगी तो उसे लगेगा मेरा कुछ और ही इंटेंशन है मेरा। नहीं नहीं, फिर भी एक बार देखने में क्या जाता है, अगर देख भी लेगी तो बोल दूंगा कंबल लेने आया था। इतना सोचते ही किसी तरह से हिम्मत करके दरवाजा खोलता है और आस्ते से कमरे के अंदर देखता है तो त्रिशा बेड पर नींद में सोई हुई होती है। अभय त्रिशा के चेहरे को ध्यान से देखने लगता है। उसकी मासूम चेहरे को देखते ही अभय खुद ब खुद उसके करीब खींचा चला जाता है। उसका दिल कर रहा था उसके चेहरे को एक दफ़ा छूने को, पर डर भी था। नहीं नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, वरना त्रिशा उठ गई तो मुझे गलत समझेगी। खुद को ऐसा करने से रोककर पास में पड़े कंबल उसे अच्छे से उड़ाकर उसके चेहरे को देखते हुए स्माइल करता है और उसके चेहरे पर बिखरे बालों को संवारते हुए कहता है, पता नहीं क्यों पर तुम्हें जब जब देखता हूँ मुझे तब तब तुमसे प्यार हो जाता है।
फिर भी न चाहते हुए एक दोस्त की तरह अपने इस फीलिंग का इजहार करना पड़ता है। पर एक दिन जरूर तुमसे अपने इस फीलिंग को एक दोस्त की तरह नहीं, एक लाइफ पार्टनर की तरह शेयर करना चाहता हूँ। काश वो पल जल्द आ जाए। इतना कहकर अभय वहां से बाहर निकल जाता है।